देखिए दोस्तों, ये सारे स्टार्स twinkle कर रहे हैं, बट ये एक planet है, ये twinkle क्यों नहीं कर रहा है? क्या planet के लिए atmospheric refraction नहीं होता है? और अगर होता है तो फिर एक सवाल उठता है कि atmospheric refraction के बावजूद भी planet twinkle क्यों नहीं करते हैं? जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे when star twinkles due to atmospheric refraction, why do planet not twinkles? हर साल बोर्ड में atmospheric refraction से रिलेटेड एक से दो मार्क्स के क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो इसलिए इस वीडियो को आखिर तक देखें और कहीं पर भी स्किप करने की गलती ना करें। सो दोस्तों, Physics ki watt यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस चैनल पर आप और मैं मिलकर लगा रहे हैं topic why do planet not twinkle की वाट, छोड़ेंगे नहीं। atmospheric refraction से related topic twinkling of star, apparent shift in star position, early sunrise and delay sunset के वीडियो लिंक आपको ऊपर आई बटन पर क्लिक करने से मिल जाएंगे। अब समझते हैं कि planet twinkle क्यों नहीं करते हैं। atmospheric लेयर की वजह से लाइट रेज बैंड होती हैं, जिसे हम atmospheric refraction भी कहते हैं। और जब स्टार्स से कभी ज्यादा लाइट रेज हमारी आईज तक पहुंचती हैं तो स्टार हमें ब्राइट नजर आता है, और जब लाइट atmospheric refraction की बेंडिंग की वजह से हमारी साइड से लॉस्ट हो जाती है और कम लाइट रेज हमारी आईज तक पहुंचती हैं तो स्टार हमें फेंट नजर आता है, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। ये लाइट रेज लॉस्ट हो चुकी हैं क्योंकि ये हमारी आईज तक, आईज, आईज के अंदर तक नहीं पहुंची हैं। यही स्विचिंग जो होती है, dim light, bright light, faint से ब्राइट, ब्राइट से फेंट, यही आपकी ट्विंकलिंग कहलाती है। तो आप समझ गए होंगे सारा खेल लाइट रेज के लॉस्ट होने में है। आइए देखते हैं planet और स्टार्स के atmospheric refraction अलग क्यों हैं। स्टार अर्थ से बहुत दूर होते हैं, इसलिए बहुत छोटे नजर आते हैं। वहीं इसके अपोजिट planet हमारे ही सोलर सिस्टम में है, इसलिए पास होते हैं और थोड़े बड़े नजर आते हैं।
अगर हम ये मान लें कि हर एक पॉइंट जो कि स्टार और planet में दिखाया गया है, ये पॉइंट्स जो इसमें दिखाए गए हैं या ये पॉइंट्स जो इसमें दिखाए गए हैं, हम मान लेते हैं कि ये एक पॉइंट एक लाइट रेज एमिट करता है, तो हर एक पॉइंट को हम एक पॉइंट सोर्स कह सकते हैं। तो इस हिसाब से स्टार्स का साइज छोटे होने की वजह से उसमें कम पॉइंट सोर्स हैं, लेट्स से 20 पॉइंट सोर्स हैं, और planet के पास होने की वजह से, बड़े साइज होने की वजह से इसमें पॉइंट सोर्सेस हैं 20,000। अब हम वन बाय वन स्टार और planet के रिफ्रैक्शन को डील करते हैं। स्टार में से 20 लाइट रेज निकलती हैं और अब इनमें से 5 लाइट रेज लॉस्ट हो गई हैं। तो अगर कितने परसेंट लाइट रेज लॉस हुई हैं इनको कैलकुलेट करना हो तो 5 बाई 20 मल्टीप्लाई 100 जब करेंगे तो निकल कर आएगा 25%। ये 25% काफी बड़ी अमाउंट है, यानी काफी बड़ी अमाउंट में लाइट लॉस हो रही है, जिसकी वजह से स्टार हमें ट्विंकल करता हुआ नजर आता है। वहीं planet की बात करें तो 20,000 पॉइंट सोर्सेज से 20,000 लाइट रेज निकल रही हैं और लॉस्ट होती हैं सिर्फ 200 रेज। सो लाइट रेज का लॉस का परसेंटेज अगर निकालें तो 200 बाई 20,000 मल्टीप्लाई 100 करेंगे तो ये निकल कर आता है 1%। तो अब साफ पता चल रहा है कि लाइट रेज का लॉस इतना कम है कि ये चेंज हमारी आईज नोटिस ही नहीं कर पाती है, ऑलमोस्ट नो चेंज जैसा ही लगता है। तो यानी कोई भी ट्विंकलिंग हमें नजर नहीं आती है। अब आपका सवाल ये होगा कि 20,000 लाइट रेज में से सिर्फ 200 लाइट रेज ही क्यों लॉस्ट हुई हैं? तो आइए इसे भी समझ लेते हैं। planet का एरिया काफी बड़ा होता है, सभी 20,000 लाइट रेज का रिफ्रैक्शन होता तो है, बट ऑलमोस्ट सारी लाइट रेज planet के बड़े एरिया में ही रिफ्रैक्ट होकर वापस planet एरिया में ही आ जाती हैं। बहुत ही कम light rays, let's say 200 rays ही लॉस्ट हो पाती हैं। इसे एक डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं। इस डायग्राम में planet से निकलने वाली लाइट रेज यहाँ और आपकी आईज तक पहुँचने वाली लाइट रेज यहाँ पर दिखाई गई हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, पर्पल लाइन से इंडिकेटेड लाइट रेज लॉस्ट हो चुकी हैं क्योंकि ये planet एरिया में नहीं आ रही हैं और planet एरिया में नहीं आने की वजह से आपकी आईज में भी नहीं जा रही हैं, कहीं और ही जा रही हैं। यानी और जबकि ब्लू लाइंस को अगर हम देखें तो ब्लू लाइंस में रिफ्रैक्शन थोड़ी है, जबकि इन ब्लू लाइट रेज की आप बेंडिंग देखेंगे तो काफी बड़ी है, बहुत ही ज्यादा है। पर planet का साइज बड़ा होने की वजह से ये blue light, blue line rays भी आपको planet से ही आती दिखाई दे रही हैं। अगर planet का साइज छोटा होता तो ये ब्लू लाइन से इंडिकेटेड लाइट रेज भी लॉस्ट हो जाती। तो एरिया बड़ा होने की वजह से रिफ्रैक्शन के बावजूद भी लॉस रेज की जो काउंट है वो कम ही रहती है। तो आप समझ गए होंगे कि ट्विंकलिंग क्यों नहीं होती है, क्यों नहीं हो रही है। तो आइए एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। क्योंकि प्लैनेट्स अर्थ के क्लोज होते हैं तो इसलिए बड़े नजर आते हैं और planet की लाइट रेज भी रिफ्रैक्ट होती हैं, बट ओवरऑल रिफ्रैक्शन का जो इफेक्ट है वो ऑलमोस्ट जीरो होता है और इसीलिए planets twinkle नहीं करते हैं। I am sure आज का ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। पीकेडब्ल्यू यानी Physics Ki Watt यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना हो। और हाँ, अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम सभी सोशल प्लेटफॉर्म पर शेयर करें। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए सितारों की तरह शाइन करते रहिए, जगमगाते रहिए और हमारे साथ मिलकर लगाते रहिए Physics Ki Watt, छोड़ेंगे नहीं। Thank you.